Hey guys, welcome back to my channel Preeti cooking secret. तो आज की रेसिपी है पालक पनीर ढाबा स्टाइल। घर पर हम कैसे तैयार करें, इस रेसिपी को पूरा देखने के लिए आप ब्लॉग में बने रहें। अगर आपने चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमने हाफ़ के जी पालक लिया है। पालक मतलब बहुत सारे पोषक तत्व एक साथ, मतलब ये बहुत सारे मिनरल्स एंड विटामिन से भरपूर होता है। पालक हमारी सेहत के लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद होता है और इसे हमें खाना चाहिए। ये कई गंभीर बीमारियों में हमारा बचाव करता है। तो पालक को हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है, इसमें जो भी कूड़ा घास वगैरह था उसको हमने निकाल दिया है, साफ़ कर लिया है। देखिए, और इसको अभी हम दो से तीन बार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। देखिए इस तरीके से साफ पानी से हमें दो से तीन बार वॉश कर लेना है। पालक को हमने धो करके तैयार कर लिया है। देखिए अभी हमें इसे बॉयल करना है एक से दो मिनट तक। पालक हमारी बॉयल हो रही है, तब तक कि हम मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले में हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं, इन्हें छील के तैयार कर लिया है। चलिए इनको अब हम ग्राइंड कर लेते हैं इस तरीके से। और उसके बाद हमने 10 से 12 कलियाँ लहसुन की ले ली हैं, देखिए ये, और एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है। और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका हमें पेस्ट बना के तैयार कर लेना। पेस्ट हमें ज़्यादा पतला नहीं, महीन नहीं पीसना, थोड़ा दरदरा ही रखना। देखिए इस तरीके से। तब तक इधर हमारी पालक भी बॉयल हो गई है और इसको थोड़ा ठंडा कर लेते हैं, क्योंकि गर्म नहीं हमें डायरेक्ट पालक पीसनी है। जब तक इधर हम पनीर कट कर लेते हैं। पनीर हमने ये 300 ग्राम लिया है और इसको हम इस तरीके से कट कर रहे हैं, क्योंकि हम बना रहे हैं ढाबा स्टाइल पालक पनीर। और आप अपने हिसाब से कोई भी शेप पनीर का दे सकते हैं। देखिए इस तरीके से पनीर तैयार हो गया है और इधर हमने हांडी चढ़ा दी है। मिट्टी के बर्तन में खाना अच्छा लगता है, इस वजह से हम ज़्यादातर मिट्टी के बर्तन में कोशिश करते हैं बनाने की। इसमें हमने सरसों का तेल ले लिया है और इसमें ये ज़ीरा ऐड कर लिया है। ज़ीरा क्रैकल हो गया, इसमें हमने ये तेज़ पत्ता ऐड कर लिया है। इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा रोस्ट करने के बाद में ये जो हमने मसाले ग्राइंड किए थे उन्हें ऐड कर लेते हैं। ये मसाले हमारे अच्छे से कुक हो गए हैं। अभी इसमें हमने कुछ सूखे मसाले हमने भिगो के तैयार किए थे, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला। इन सभी चीज़ों को ऐड करके इन्हें भी हम तीन से चार मिनट अच्छे से कुक कर लेते हैं। मसाले अच्छे से कुक हो गए हैं। अभी हम अपनी पालक की प्यूरी इसमें ऐड कर लेते हैं। पालक की प्यूरी को साथ में ही हमें कसूरी मेथी ऐड कर लेनी है और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेना है। इन सभी चीज़ों को 10 से 15 मिनट तक हमें धीरे धीरे कुक करना है मीडियम फ्लेम पे। और उसके बाद हमने ये बटर ऐड कर दिया। बटर का स्वाद पालक पनीर में बहुत ही अच्छा लगता है।
पालक की ग्रेवी हमारी बिल्कुल तैयार है। अभी इसी टाइम पे हम अपना पनीर ऐड कर लेते हैं। पनीर आप हल्का रोस्ट करके भी ऐड कर सकते हैं और कच्चा भी ऐड कर सकते हैं। हम ढाबा स्टाइल पालक पनीर बना रहे हैं तो इसमें हम कच्चा ही ऐड कर रहे हैं, क्योंकि ढाबे पे कच्चा ही पनीर ऐड किया जाता है। देखिए इस तरीके से इसे भी हमें तीन से चार मिनट कुक करना है, जब तक इसके लिए हम एक तड़का तैयार करते हैं। ये तड़के में हमने सबसे पहले बटर ले लिया है, ये थोड़ा सा जीरा ले लिया है और दो लाल मिर्च को हमने तोड़ करके ऐड कर लिया है। देखिए तड़का हमारा बिल्कुल तैयार है। चलिए इसे हम ऐड कर लेते हैं अपनी सब्जी में। पालक पनीर आप सभी बनाते होंगे, इस तरीके से एक बार ट्राई करें और कमेंट करके बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए अब हम गार्निश कर लेते हैं धनिए से। और एक स्पेशल इंग्रेडिएंट है इसमें, ये अदरक, कच्चा अदरक जो होता है ना, इसका स्वाद इसके साथ बहुत ही अच्छा जाता है। तो इस कच्चे अदरक को आप इसकी बिल्कुल भी ना करें। और ये थोड़ा पनीर से हम गार्निश कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से पालक पनीर आप कढ़ाई, हांडी, कुकर किसी चीज़ में भी बना सकते हैं, लेकिन मिट्टी के बर्तन में जो इसमें स्मोकी फ्लेवर आता है ना, उसका स्वाद नेक्स्ट लेवल है। तो प्लीज़ एक बार ट्राई करें मिट्टी के बर्तन में इस तरीके। पालक पनीर बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।